नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel TV show videos में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। मृणाल कुलकर्णी अपनी अदाकारी से लोगों पर अपना जादू चलाने में माहिर मृणाल कुलकर्णी का जन्म 21 जून 1971 के दिन पुणे में हुआ था। मृणाल की शुरुआती पढ़ाई लिखाई पुणे से ही हुई। वहीं उन्होंने पुणे यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया। मृणाल जब महज 16 साल की थीं, तब उन्होंने मराठी सीरियल स्वामी से टीवी की दुनिया में डेब्यू कर लिया। इस सीरियल में उन्होंने पेशवा माधोराव की पत्नी रमाबाई पेशवा का किरदार निभाया था। इसके बाद वह कई बॉलीवुड और मराठी फिल्मों में काम किया। हालांकि मृणाल को आज भी सोनपरी के नाम से जाना जाता है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि मृणाल को बचपन से ही एक्टिंग की दुनिया में दिलचस्पी नहीं थी। वह अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देना चाहती थीं, जिसके चलते एक्टिंग के ऑफर लगातार ठुकरा रही थीं। हालांकि साल उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने अभिनय की दुनिया में कदम रखने का फैसला कर लिया। मृणाल को कामयाबी Shrikant, the great Maratha, Draupadi, Hasrat, Mirabai, Shikshak, Sparsh और सोनपरी आदि सीरियल से मिली। इसके अलावा वह विज्ञापन जगत का चर्चित चेहरा बन गईं, जिसके बाद उन्हें फिल्मों के ऑफर मिलने लगे। मृणाल ने जमाल हो जमाल, घरवाह, लेकरू, ठंग, जोड़ीदार आदि मराठी फिल्मों में काम किया। वहीं कमला की मौत डॉ उन्होंने बाबा साहेब अंबेडकर, वीर सावरकर, कुछ मीठा हो जाए, आशिक, मेड इन चाइना और राम गोपाल वर्मा की आग आदि हिंदी फिल्मों में भी नजर आईं। बता दें कि मृणाल कुलकर्णी ने मराठी फिल्म प्रेम इसे प्रेम इसे प्रेम हुस्ता का निर्देशन भी किया था। बता दें कि मृणाल ने अपने ही दोस्त रुचिर कुलकर्णी से शादी की, दोनों के एक बेटा भी है। द कश्मीर फाइल्स में भी उन्होंने अहम किरदार निभाया था। इसके अलावा वह मराठी फिल्म सात सबूत और सारी में भी काम रही हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।